उन्हीं के कदमों में ये सारा जहाँ होता है, जिनका आशियाना बीच आसमान होता है। फिर तो फितरत सी बन जाती है मुश्किलों से लड़ने की और हर मुकाम पर पहुँचना आसान होता है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 25 सितंबर और देखेंगे आज के पूरे 14 करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चंस। तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें। वहाँ पे आपको हर एग्जाम से रिलेटेड Pdf नोट्स मैं प्रोवाइड करता हूँ, जिसका आपको लिंक, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो उस लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर मेरे द्वारा बनाए गए करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिए। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला अखिल महिला विदेश मंत्री सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? दोस्तों पहला अखिल महिला विदेश मंत्रियों का सम्मेलन आयोजित किया गया है कनाडा के मॉन्ट्रियल में। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि 22 सितंबर 2018 को मॉन्ट्रियल कनाडा में पहला अखिल महिला विदेश मंत्री सम्मेलन आयोजित किया गया और इसका उद्देश्य क्या है? राजनीति और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका का उजागर करना है। इसके अलावा बैठक की जो सह अध्यक्षता है कनाडा के शीर्ष राजनयिक जो हैं क्रिस्टिया फ्रीलैंड और यूरोपीय संघ की विदेश मामलों की जो प्रतिनिधि हैं फेडेरिका मोगेरिनी द्वारा की गई थी। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? राजनीति और निर्णय लेने की प्रक्रियाओं में महिलाओं की महत्वपूर्ण भूमिका का उजागर करना। ठीक है, और दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें कनाडा की, तो कनाडा की जो राजधानी है वो है ओटावा। ठीक है, कनाडा की कैपिटल क्या है? ओटावा। ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता था, आपको याद रखना है। उसके अलावा जो कनाडा के वर्तमान पीएम है वो है जस्टिन ट्रूडो। ठीक है, जस्टिन ट्रूडो कनाडा के वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर हैं। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दें कि जो कनाडा है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा देश है। ठीक है, एरिया वाइज क्षेत्रफल की दृष्टि से दूसरा सबसे बड़ा देश है वर्ल्ड में, और ये उत्तरी अमेरिका में स्थित एक देश है, ये आपको याद रखना है। और बात करें यहाँ पे कनाडा की करेंसी की, तो है कैनेडियन डॉलर। करेंसी क्या कनाडा की? कैनेडियन डॉलर करेंसी है। ठीक है, तो पहला अखिल महिला विदेश मंत्री सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? कनाडा के मॉन्ट्रियल में, जबकि कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा। ठीक है, ये फैक्ट आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम की पहले हवाई अड्डे का उद्घाटन किसने किया है? तो सिक्किम के पहले हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। ठीक है, जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। आपको बता दें कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने 24 सितंबर 2018 को पाकयुंग सिक्किम के पहले हवाई अड्डे का उद्घाटन किया है।
और हिमालयी सीमाओं के बीच स्थित हवाई अड्डा 4500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है, 4500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह भारत का सौवां कार्यात्मक हवाई अड्डा है। हवाई अड्डे का निर्माण जो है भारतीय हवाई अड्डा प्राधिकरण द्वारा किया गया है। आपको बता दें पाक युंग से पहली वाणिज्यिक उड़ान चार अक्टूबर दो हज़ार अठारह को शुरू होगी, ठीक है। तो सिक्किम के पहले हवाई अड्डे का उद्घाटन किसने किया है? प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है और ये पैंतालीस सौ फीट की ऊंचाई पर स्थित है, ठीक है। इसके अलावा बात करें सिक्किम की दोस्तों, तो यहाँ पे सिक्किम की राजधानी है गंगटोक, ठीक है। सिक्किम की राजधानी क्या है? गंगटोक। और सिक्किम के जो वर्तमान में गवर्नर है वह गंगा प्रसाद, ठीक है। गंगा प्रसाद जो वर्तमान में सिक्किम के गवर्नर है, इनकी भी हाल ही में नियुक्ति हुई, इसलिए आपको याद रखना है गवर्नर वर्तमान में। साथ ही साथ सीएम है पवन चामलिंग। अब यहाँ पे पवन चामलिंग की बात हो रही थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता देता हूँ आपको। जो पवन कुमार चामलिंग है सिक्किम के सीएम है, सबसे लंबे समय तक सीएम रहने का रिकॉर्ड इनके नाम है, ठीक है। भारत में सबसे लंबे समय तक सीएम रहने का रिकॉर्ड किसके नाम है? यही सिक्किम के जो वर्तमान प्राइम मिनिस्टर हैं पवन कुमार चामलिंग को, ठीक है। तेईस साल तक ये जो तो अभी तक ये सिक्किम के प्राइम सॉरी मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है, सीएम रहे हैं। और अगर यहाँ पे दोस्तों बात करें भारत का न्यूनतम आबादी वाला राज्य कौन सा है, तो वो है सिक्किम, ठीक है। सिक्किम भारत का न्यूनतम आबादी वाला राज्य है। तो सिक्किम के पहले हवाई अड्डे का उद्घाटन किसने किया है? प्रधान प्रधानमंत्री मोदी जी ने। और जो सिक्किम के सीएम है पवन चामलिंग, वो सबसे लंबे समय तक सीएम रहने का रिकॉर्ड इनके पास है। और ये याद रखिएगा सिक्किम के वर्तमान गवर्नर गंगा प्रसाद है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी इनकी हाल ही में नियुक्ति हुई है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन बनेंगे? तो मालदीव के नए राष्ट्रपति बनेंगे मोहम्मद सोलिह। आपको बता दें विपक्षी नेता इब्राहिम मोहम्मद सोलिह ने मालदीव के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है और राष्ट्रपति अब्दुल्ला अमीन के लिए यह एक आश्चर्यजनक हार थी। चुनाव आयोग द्वारा जारी किए गए नतीजे यह दर्शाते हैं कि सोलिह ने लोकप्रियता के कारण eighty fifty eight point three percent vote हासिल किए हैं, ठीक है। Fifty eight point fifty eight point three percent vote इन्होंने हासिल किया है। इसके अलावा आपको बता दें कि हिंद महासागर राष्ट्रों को प्रभावित करने वाले क्षेत्रीय प्रतिद्वंदियों को भारत और चीन द्वारा इस मतदा-, मतदान को बारीकी से देखा जा रहा है, ठीक है। मालदीव की राजधानी है दोस्तों माले और करेंसी है मुद्रा है रुपया, ठीक है। तो मालदीव के नए राष्ट्रपति बन गए हैं अब्दुल्ला सॉरी मोहम्मद सोलिह और इससे पहले कौन थे? अब्दुल्ला यामीन, जो पराजित हो गए हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सेवा योजना आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत किसने की है? उसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नरेंद्र मोदी, ठीक है। आपको बता दें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने झारखंड के रांची में आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत की है और इस योजना के तहत हर वर्ष 10 करोड़ से अधिक परिवारों को 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा।
आपको बता दें कि यह 50 करोड़ से अधिक लाभार्थियों को लक्षित करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा सरकारी वित्त पोषित स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम है। और यह योजना सेवा के बिंदु पर लाभार्थी के लिए सेवाओं के लिए नगद रहित और कागज़ रहित पहुँच प्रदान करेगी। तो दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य सेवा योजना आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत किसने की है? की है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। और यह जो है तो 10 करोड़ से अधिक परिवारों को 5 लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों। मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने भारत के लिए निम्नलिखित में से किसे शिकायत निपटान अधिकारी के तौर पर नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोमल लाहिरी को। ठीक है, कोमल लाहिरी। आपको बता दें दोस्तों, व्हाट्सएप ने अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर घोषणा की है कि कोमल लाहिरी को भारत में कंपनी की शिकायत निपटान अधिकारी होगी और उन्हें यूजर्स ईमेल और पत्र लिखकर शिकायत कर सकते हैं। तो मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने भारत के लिए निम्नलिखित में से शिकायत निपटान अधिकारी के तौर पर किसे नियुक्त किया गया है? कोमल लाहिरी को। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही व्हाट्सएप की, तो व्हाट्सएप से रिलेटेड आपको कुछ फैक्ट बता देते हैं। व्हाट्सएप के जो दोस्तों फाउंडर थे वो थे जन जैन कोवा और वी एन एक्टन। ठीक है, जैन कोम और वी एन एक्टन फाउंडर हैं। व्हाट्सएप की स्थापना हुई थी जनवरी 2009 में। ठीक है, व्हाट्सएप कब लॉन्च हुआ था? जनवरी 2009 में। इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया यूएसए में। ठीक है, कैलिफोर्निया यूएसए में व्हाट्सएप का हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना। व्हाट्सएप के बारे में अब क्या बताऊँ ज़्यादा, आप सबको पता ही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में मालदीव का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया? तो मैंने अभी आपको इससे पहले बताया है, तो ये रिवीजन के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी इब्राहिम सोली को। ठीक है, आपको बता दें कि डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं। मालदीव में जो तेईस दिसंबर को चुनाव हुआ है, तेईस सितंबर को, उसमें आयोजित राष्ट्रपति चुनाव में मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी की इब्राहिम मोहम्मद सोली मालदीव में चुनाव जीत दर्ज किए। ठीक है, इनकी पार्टी क्या नाम है? मालदीवियन डेमोक्रेटिक पार्टी। ठीक है, एमडीपी, ये भी आपको याद रखना है। तो निम्नलिखित में से किसने हाल ही मालदीव के राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है? Ibrahim Solih. Question number seventh है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में किस स्थान से प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत की है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी रांची से। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट्थ है, भारत ने हाल ही में दो परतों वाली बैलिस्टिक मिसाइल रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है। इस रक्षा प्रणाली का क्या नाम है? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन है पृथ्वी डिफेंस व्हीकल। ठीक है, आपको बता दें भारत ने ओडिशा के मिसाइल परीक्षण केंद्र से इंटरसेप्टर मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है और इंटरसेप्टर का नाम पृथ्वी डिफेंस व्हीकल मिशन दिया गया है। ठीक है, पृथ्वी डिफेंस व्हीकल मिशन यानी PDV, PDV Prithvi defence vehicle mission. ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने नील कुरिंजी नामक पौधे के संरक्षण के लिए योजना घोषणा की है?
करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी तमिलनाडु। आपको बता दें तमिलनाडु सरकार ने हाल ही में नील कुरिंजी नामक पौधे के संरक्षण के लिए योजना घोषणा की। यह पौधा बारह वर्षों में एक बार खिलता है। जो नील कुरिंजी पौधा है बारह वर्षों में एक बार खिलता है। ठीक है, बात करें तमिलनाडु की तो राजधानी है चेन्नई और वर्तमान में जो गवर्नर है बनवाली, बनवारी लाल पुरोहित और सीएम है के पलानीस्वामी। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी ने 2018 एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ मैच में उतरने के साथ किस पूर्व क्रिकेटर को पछाड़कर दूसरे सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले भारतीय बन गए हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन है राहुल द्रविड़। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि पूर्व कप्तान महेंद्र महेंद्र सिंह धोनी ने 2018 एशिया कप में पाकिस्तान के खिलाफ मैच में उतरने के साथ पूर्व क्रिकेटर राहुल द्रविड़ को मैच में पछाड़कर दूसरे सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले भारतीय बन गए हैं। ठीक है तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन है Rahul Dravid. Question number eleventh है, जापानी एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी ने के मुताबिक पृथ्वी से 30 करोड़ किलोमीटर दूर स्थित रोयुग एस्टेरॉयड पर उसने सफलतापूर्वक कितने रोबोट रोवर उतार लिए हैं? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी दो। ठीक है, आपको बता दें जापानी एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी के मुताबिक पृथ्वी से 30 करोड़ किलोमीटर दूर स्थित रोइगो एस्टेरॉयड पर उसने सफलतापूर्वक दो रोबोट रोवर उतार लिए हैं। ठीक है, जापान की राजधानी है टोक्यो, प्राइम मिनिस्टर है शिंजो आबे, और जो अगला ओलंपिक होगा वो होगा जापान की राजधानी टोक्यो में 2020 को जो ओलंपिक होगा। ठीक है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, नासा के मार्क्स नासा के Mars atmosphere and volatile evolution mission अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह की कक्षा में परिक्रमा करते हुए अपने कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन है चार वर्ष। ठीक है, आपको बता दें कि नासा के Mars atmosphere and volatile evolution mission अंतरिक्ष यान ने मंगल ग्रह की कक्षा में परिक्रमा करते हुए अपने चार वर्ष पूरे कर लिए हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा नासा के बारे में जान लेते हैं। तो नासा का फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. NASA की स्थापना कब हुई थी? उनतीस जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को। वर्तमान में जो नासा के एडमिनिस्ट्रेटर है वो है जिम ब्रिडेनस्टाइन। ठीक है, ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो नासा के Mars atmosphere and volatile evolution mission अंतरिक्षयान ने मंगल ग्रह कक्षा में परिक्रमा करते हुए अपने कितने वर्ष पूरे कर लिए हैं? चार वर्ष। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, फिच रेटिंग ने भारत में वर्तमान वित्त वर्ष दो अठारह उन्नीस के लिए भारत की सकल घरेलू उत्पादन दर को अनुमान को 7.4 परसेंट बढ़ाकर कितने परसेंट कर दिया है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी 7.8 परसेंट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, अंतर्राष्ट्रीय सोलर गठबंधन की पहली महिला पहली महासभा का आयोजन नई दिल्ली में किस तारीख को किया जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय सोलर गठबंधन की पहली महासभा का आयोजन नई दिल्ली में किस तारीख को किया जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो अक्टूबर को। ठीक है, अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर जो मैंने क्वेश्चन पूछा, सेल के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर था ऑप्शन सी अनिल कुमार चौधरी को। लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका राइट आंसर दिया था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है दोस्तों, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज का सवाल है, कौशल भारत मिशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है?
तो आपके पास ऑप्शन दे रखे हैं, please right answer comment box में जरूर लिखिएगा। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।